इस बार weekend ka vaar पर sallu bhai jaan एक एक कर कर सभी कंटेस्टेंट्स को therapy room में बुला रहे हैं और उन्हें दिखा रहे हैं आईना कि किस तरह से वो लोग इस गेम में नज़र आ रहे हैं और क्या है उनका गेम एक्चुअल में। तो ऐसे में अंकिता, ईशा के बाद अब मुनव्वर और mannara को एक साथ therapy room में बुलाया गया और ये पहली बार है कि दो कंटेस्टेंट्स एक साथ therapy room में आए हैं। जहां salman khan ने मुनव्वर से पूछा कि आपको बुरा लगा इस बात का कि आप दिमाग वाले मकान से निकलकर अब दिल वाले मकान में आ गए हो, आपको ऐसा फील हुआ कि दिमाग मेरा ज्यादा चलता है लेकिन सडनली ऐसे दिल वाले मकान में शिफ्ट कर दिया गया है, तो आपको ऐसा लग रहा है कि मेरा डिमोशन हो गया है। अब इस बात पर मुनव्वर कहते कि नहीं नहीं, ऐसी बिल्कुल भी बात नहीं है, लेकिन क्योंकि इस बार therapy room में मुनव्वर के साथ mannara भी आई है तो वो बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड नजर आती है और इस बात से अग्री करती हुई दिखती है। जिस पर salman khan मुनव्वर से कहते हैं कि देखो इस बात पर mannara तो अग्री कर रही है। जिस पर आगे salman khan मुनव्वर से कहते हैं कि जिनसे आपकी नहीं बनती है और आपको उनके गेम के बारे में पता है उसके बाद भी आप कन्फ्रंट नहीं करते हैं, जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें हो रही हैं। वहीं आगे salman khan कहते हैं कि मुनव्वर आप किसी भी चीज़ में स्टैंड लेते हुए नज़र नहीं आ रहे हो, ठीक है लोग आपसे आके बात करते हैं या कोई मुद्दा होता है तो आप उनकी बात सुनो, लेकिन अपनी बात भी तो रखो। आपने घर में एक बात पहले कही थी जो कि बहुत बढ़िया थी कि करवट लेने से घर से बाहर हो जाते हैं, तो क्या इसी बात के डर से आप करवट ही नहीं ले रहे हो? लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर इस घर में टाइम रहते हुए आपने अपनी करवट नहीं बदली तो आप हार जाओगे। जी हाँ, इस बार weekend ka vaar पर salman khan ने इतनी बड़ी एडवाइस और स्टेटमेंट मुनव्वर को दी है। इसी टॉपिक पर salman khan mannara से क्वेश्चन करते हैं कि mannara आपको क्या लगता है इस घर में मुनव्वर का कौन कौन फायदा उठा रहा है? इस पर mannara जवाब देती है कि मुनव्वर खुद चाहते हैं कि वो इस ग्रुप में रहे और इस ग्रुप में लोग उनका फायदा उठाए, तो वो खुद से ही लोगों को अपना फायदा उठाने दे रहे हैं, उनको रिश्ते को लेकर कोई भी क्लियरिटी नहीं है। इस पर salman khan mannara से क्रॉस क्वेश्चन करते हैं कि क्या आपको क्लियरिटी है रिश्तों को लेकर? यहाँ salman khan mannara से क्वेश्चन पूछते हैं कि क्या आप इस घर में रिश्तों को लेकर क्लियर हो? इस बार weekend ka vaar पर salman khan ने किसी को नहीं छोड़ा है और एक एक कर कर सभी कंटेस्टेंट को therapy room में बुलाकर अलग से Class लेते हुए नजर आ रहे हैं, जहां पर सभी के गेम को एक्सपोज कर रहे हैं, सभी को अपनी असलियत से रूबरू करा रहे हैं। तो ये सारी चीजें आने वाले एपिसोड्स में कंटेस्टेंट किस तरह से यूज करते हैं, किस तरह से अपने गेम में नया मोड़ लाते हैं, किस तरह से अपने गेम को चेंज करते हैं, ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। आपको इन सब चीज़ों को लेकर क्या है कहना हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। साथ ही ऐसे ही टीवी और बॉलीवुड से जुड़ी तमाम खबरें जानने के लिए आज ही FilmiBeat को सब्सक्राइब करें और अगर आप हमारे ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहाँ पर भी हमें फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमारे साथ बने रहिए।